सुप्रभात सभी को। मेरा नाम adwaitaaravdash है। मैं क्लास फोर में पढ़ता हूँ। तो जब हिंदी कहानियों की बात आती है तो उसमें अकबर और बीरबल की कहानियाँ कहानियों में काफ़ी ज़्यादा आगे रहती है। और उनकी कहानियाँ मुझे इसलिए भी अच्छी लगती है क्योंकि उनको सुनने में मज़ा तो आता ही है और साथ ही साथ उनसे हमें कुछ सीखने को भी मिलता है। तो आज उन्हीं कहानियों में से मैं आज आपके सामने एक कहानी पेश करने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। एक दिन अकबर अपने बिस्तर पर लेटे सोए हुए थे, तभी वो अचानक से उठ उठे और उनको काफी जोर की प्यास लगी थी। तो उन्होंने कहा, मेरे को पानी दो, मेरे को पानी दो। वैसे कोई तो उनकी बात को सुन नहीं पाया, पर वहीं पे पास एक झाड़ू लगाने वाले कर्मचारी को उनकी आवाज सुनाई दे गई। फिर क्या था, उसने पानी लिया और अकबर के पास चल पड़े। उन्होंने उसके बाद उन्होंने अकबर के हाथों में पानी का गिलास थमा दिया। वैसे अकबर तो उस नौकर के हाथों से पानी नहीं पीना चाहते थे, पर क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा प्यास लगी थी तो उनको मजबूरन पानी पीना पड़ा। पर तभी जब सूरज ढल गया था और चंदा ऊपर आ रहा था, शाम के समय उनका पेट काफी जोर की दर्द होने लगा और उन्होंने कई बड़े बड़े राज वैद्य ऋषि को बुलाया, पर उनका पेट दर्द है कि सही ही नहीं हो रहा था। पर तभी एक बूढ़े बाबा आए और उन्होंने कहा कि तुम्हारा पेट दर्द इसलिए हो रहा है क्योंकि तुमने सुबह सुबह उस मनुष्य का चेहरा देख लिया। वीर राजा अकबर को इतना ज़्यादा गुस्सा आया कि उन्होंने उस बेचारे नौकर को तो फांसी की सजा दे दी। और फिर वो बेचारा नौकर काल कोठरी में बंद ही था। फिर तभी बीरबल की एंट्री होती है और वो बोलते हैं कि तुम यहाँ पे आ, आराम से बैठो, जूस जूस पियो, हाँ, हाँ, मैं जाके अकबर को संभालता हूँ। फिर बीरबल अकबर के पास गए और उन-, उन्होंने कहा, अगर, अगर मैं आपको उस नौकर से बड़े मनहूस का नाम बता दूं तो आप क्या करेंगे? फिर बादशाह अकबर ने कहा, तो मैं उस नौकर को माफ कर दूंगा। उसके बाद फिर बीरबल ने कहा, उस नौकर से बड़े मनुष्य तो आप हैं बादशाह अकबर। फिर बादशाह अकबर ने कहा, क्या क्या तो हम ये चाहते हो कि मैं तुमको भी सजा दे दूं? फिर बीरबल ने कहा, जब आपने उस नौकर का चेहरा देखा तब तो सिर्फ आपका पेट दर्द हुआ, पर जब उस नौकर ने सुबह सुबह आपका चेहरा देखा तब उसको तो सजाए मौत ही मिल गई। फिर ये सुनकर बादशाह अकबर और बीरबल काफी जोर जोर के हंसने लगे। <laughs> उसके बाद फिर बादशाह अकबर ने उस बेचारे नौकर को हीरे जवाहरात दिए और उस ढोंगी बाबा को गधों की देखभाल करने में लगा लिया। तो इसी के साथ हमारी ये कहानी ख़त्म होती है। तो इससे हमको ये सीख मिलती है कि कभी भी अंधविश्वास पे विश्वास नहीं करना चाहिए और किसी को भी अपने से नीचा नहीं समझना चाहिए। धन्यवाद।